राज्य में एक तरफ तेजी से 18 से उनसठ साल के लोगों को बूस्टर डोज लग रहा है, वहीं दूसरी तरफ कोरोना संक्रमण ने भी रफ्तार पकड़ ली है। बता दें कि राज्य के 20 जिले कोरोना की चपेट में आ गए हैं। सूबे में पिछले 24 घंटे में 100 नए मरीज मिले हैं। बता दें कि सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर एक हजार सड़सठ पर पहुंच गई है। राजधानी रांची में कोरोना के सबसे अधिक मरीज हैं। यहां संक्रमित मरीजों की संख्या 399 है। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए न्यूज रूम से लाइव जुड़ रहे हैं हमारे सहयोगी मोहम्मद मोइजुद्दीन। मोइजुद्दीन, लगातार एक तरफ हम देख रहे हैं कि बूस्टर डोज को लेकर के यहाँ लोग ज्यादा से ज्यादा संख्या में बूस्टर ले, डोज लेने पहुंच रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ झारखंड में एक बार फिर से कोरोना की जो रफ्तार है वो तेज हो गई है।
बिल्कुल प्रभा, देखिए कोरोना संक्रमण के संभावित चौथी लहर को देखते हुए सरकार एक बार फिर से रेस नजर आ रही है। खास करके झारखंड में वैक्सीनेशन और टेस्टिंग की प्रक्रिया भी अब इसमें तेजी ला दी गई है। अगर बात करें झारखंड की तो झारखंड में बीते दिन दो लोगों की कोरोना संक्रमण से मौत हो गई, जबकि 80 प्लस लोग जो हैं वो अब भी संक्रमित पाए गए हैं। इससे पहले भी दो लोगों की मौत झारखंड में हो चुकी थी कोरोना संक्रमण से लेकर। ऐसे में अब एक बार फिर से झारखंड में कोरोना का संक्रमण तेजी से फिर से पैर पसारने लगा है और ये कहीं ना कहीं झारखंड वासियों के लिए एक खतरे के संकेत है।
जी मोइजुद्दीन, जिस रफ्तार से कोरोना बढ़ रहा है राजधानी रांची में खास करके, तो क्या ये वही पुराना वेरिएंट है कोरोना का, या फिर जो नया वेरिएंट की बात कही जा रही थी क्या वो अब झारखंड में आ गया, ऐसी भी कुछ जानकारी मिल पाई है?
देखिए प्रभा, इसके लिए हमने स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों सहित झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री से भी इस विषय पर बात की तो उन्होंने सीधे तौर पर यह कहा कि ये कोई नया वेरिएंट अभी फिलहाल नहीं आया है। हालांकि हमारे पास जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन भी है और जो भी नए वेरिएंट आएंगे उसकी पुष्टि हो जाएगी, यहाँ पे उसकी पहचान हो जाएगी कह सकते हैं। लेकिन अभी जो फिलहाल है ये पुराना जो कोविड नाइन्टीन का जो संक्रमण था उसके मरीज यहाँ पर पाए गए हैं और चिंता वाली बात नहीं है जैसा कि स्वास्थ्य मंत्री ने कहा। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं जो हाल पहले था वो हाल फिर से ना आए, इसके लिए फिर से एक बार स्वास्थ्य महकमा को सजग होने की जरूरत है।
जी मोइजुद्दीन, आखिरी सवाल करूंगी आपसे कि जिस तरीके से लोग दोबारा से कोरोना की चपेट में आ रहे हैं, तो क्या ये भी आंकड़े सामने आ पाए कि जो लोग इस कोरोना से संक्रमित हो रहे हैं क्या उन्होंने वैक्सीन ले लिया था या फिर वो वैक्सीन नहीं लिए थे?
अगर वैक्सीनेशन की बात करें प्रभा, तो सबसे पहले ये बता दें कि झारखंड में इन दिनों वैक्सीनेशन की जो प्रक्रिया है उसमें काफ़ी तेज़ी ला दी गई है। खास करके राजधानी में, राजधानी रांची में, जहां प्रतिदिन या कह सकते हैं प्रति घंटे जहां एक से दो लोग अपना वैक्सीन ले रहे थे, खासकर बूस्टर डोज, वो इन दिनों देख रहे हैं कि एक दिन में एक दिन में अब 40 से 45 लोग बूस्टर डोज ले रहे हैं। यानी कि फ्री में सरकार के ओर से जो बूस्टर डोज की प्रक्रिया शुरू हुई है, इससे लोगों में जागरूकता देखी जा रही है और लंबी लंबी कतार लेकर लोग बूस्टर डोज लेने लेने का काम कर रहे हैं।
जी बिल्कुल मोइजुद्दीन, हम भी ये उम्मीद करते हैं जिस रफ्तार से बूस्टर डोज ले रहे हैं लोग, उससे कहीं ना कहीं ये रफ्तार जो कोरोना की बढ़ रही है उस पर कहीं ना कहीं रोक लगेगी। तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो यहाँ पर ये बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं राजधानी रांची समेत पूरे झारखंड से, जहाँ पर लगभग 20 जिले इस कोरोना की चपेट में एक बार फिर से आ गए और सबसे बड़ी अपडेट यह है कि दो संक्रमितों की मौत भी हो गई है। पिछले 24 घंटे में 100 नए मरीज मिले हैं कोरोना संक्रमण से जो संक्रमित थे, वहीं 161 मरीज ऐसे भी हैं जिन्होंने जीत हासिल की है कोरोना संक्रमण के ऊपर।